अच्छी सेहत के लिए ड्राई फ्रूट्स का सेवन बहुत फायदेमंद होता है। इसी तरह मखाना भी स्वास्थ्य के लिए बहुत लाभकारी है। इसके सेवन से स्वास्थ्य को कई लाभ मिलते हैं। मखाना खून की कमी दूर करने, शरीर को मजबूत बनाने के साथ स्किन के लिए भी बेहद फायदेमंद है। इसमें कई पोषक तत्व और एंटीऑक्सीडेंट मौजूद होते हैं। आइए आज हम आपको मखाना के फायदे बताते हैं। मखाना में कई पोषक तत्व और एंटीऑक्सीडेंट मौजूद होते हैं। इसमें कई अमीनो एसिड होते हैं जो अपने एंटी एजिंग गुणों के लिए जाने जाते हैं, जिनमें ग्लूटामाइन, सिस्टीन, आर्जिनिन और मेथियोनिन शामिल हैं। ये स्किन के लिए बेहद फायदेमंद है। रोजाना मखाना खाने से त्वचा हेल्दी बनी रहती है। यह फ्री रेडिकल्स को हटाकर त्वचा को चमकदार बनाए रखता है। इसके सेवन से चेहरे की झुर्रियां गायब होती हैं। मखाना में पाए जाने वाले ग्लूटामाइन का उपयोग प्रोलाइन का उत्पादन करने के लिए किया जाता है, जो कोलेजन में पाया जाने वाला एक एमिनो एसिड है। यह त्वचा को जवां बनाए रखने में अहम भूमिका अदा करता है। मखाना हार्ट के लिए बेहद फायदेमंद होता है। मखाना में कई एंटीऑक्सीडेंट्स गुण मौजूद होते हैं, जो दिल की सेहत के लिए फायदेमंद माने जाते हैं। इसके नियमित सेवन से बीपी भी कंट्रोल किया जा सकता है। रोजाना खाली पेट मखाना खाने से डायबिटीज कंट्रोल में रहता है। ब्लड शुगर के रोगियों के लिए मखाना एक अच्छा फूड माना गया है। मखाना के रोजाना सेवन से वजन कंट्रोल होता है। अगर आप भी वेट घटाना चाहते हैं तो रोज खाली पेट मखाने का सेवन करें। इसमें मौजूद तत्व वेट लॉस में फायदेमंद होते हैं। इसके सेवन से दिन भर भूख कम लगती है और बॉडी में पोषक तत्व की कमी भी दूर होती है। मखाना में फाइबर, कैल्शियम, आयरन, फास्फोरस समेत कई पोषक तत्व मौजूद होते। इसमें भरपूर मात्रा में एंटीऑक्सीडेंट और एंटी इंफ्लेमेटरी गुण मौजूद होता है। यह पाचन तंत्र सुधारने से लेकर शरीर को मजबूत बनाने में मददगार है। इसके सेवन से पाचन तंत्र मजबूत होता है। मखाना में पोषक तत्व भरपूर मात्रा में पाए जाते हैं। इसमें प्रोटीन, फाइबर तो होता ही है, साथ ही यह कैल्शियम, मैग्नीशियम, आयरन, फास्फोरस से भी भरपूर होता है। इस तरह ये हड्डियों को हेल्दी रखने, ब्लड प्रेशर कंट्रोल करने, कोलेस्ट्रॉल लेवल को ठीक रखने में भी मदद करता है। यह नर्व फंक्शन और मसल्स कॉन्ट्रैक्शन में भी काफी फायदा पहुंचाता है।
मखाना में कई औषधीय गुण होते हैं, जिस वजह से इसे हेल्दी फूड की कैटेगरी में शामिल किया गया है। मखाने में भरपूर मात्रा में एंटीऑक्सीडेंट, एंटी इंफ्लेमेटरी और एंटी ट्यूमर गुण होता है और यह पाचन तंत्र सुधारने से लेकर शरीर को मजबूत बनाने में भी काफी मदद करता है। मखाना के सेवन से पाचन तंत्र मजबूत होता है। मखानों खाने से शरीर को कैल्शियम की प्रचुर मात्रा प्राप्त होती है। मखाना में मौजूद कैल्शियम हड्डियों और दांतों के लिए बहुत ही लाभदायक होता है। भोजन में कैल्शियम की कमी हड्डियों को कमजोर कर सकती है, ऐसे में फ्रैक्चर और गठिया का खतरा बढ़ सकता है। Fox Nuts आपके शरीर को आवश्यक कैल्शियम की जरूरतों को पूरा करते हैं, जो हड्डियों को मजबूत कर गठिया और ऑस्टियोपोरोसिस रोगों से शरीर को रक्षा करने में मदद करते हैं। वजन को कम करने में भी मखाना का सेवन फायदेमंद हो सकता है। कैलोरी से भरपूर मखाना के पोषक तत्व शरीर को लंबे समय तक ऊर्जा से भरपूर रखने में सहायक है, जो ओवरईटिंग से बचाने में मददगार साबित होता है, जिसका सीधा प्रभाव वजन को कम करने पर पड़ता है। दिल की सेहत को ठीक रखने में भी इसका सेवन मददगार है, क्योंकि मखाना में मैग्नीशियम भरपूर रूप से मौजूद होता है। साथ ही मखाना एंटीऑक्सीडेंट गुणों से युक्त होने के कारण फ्री रेडिकल्स से शरीर को रक्षा करता है, जो हार्ट को हेल्दी रहने में मदद करता है। इसके साथ ही मखाने में पोटेशियम की मात्रा अधिक और सोडियम की मात्रा कम होने के कारण उच्च रक्तचाप में भी फायदेमंद होता है। न्यूट्रिशनिस्ट के अनुसार मखाना में ग्लाइसेमिक इंडेक्स कम होता है, जो डायबिटीज के मरीजों के लिए फायदेमंद माना जाता है। इसके अलावा मखाना में एंटी एजिंग गुण भी पाए जाते हैं। मखाने में मौजूद फ्लेवोनॉइड्स एक शक्तिशाली एंटीऑक्सीडेंट हैं, जो मुक्त कणों से लड़ते हैं और उम्र बढ़ने की प्रक्रिया को धीमा करने में सहायता करते हैं। इसके साथ ही मखाने का सेवन उम्र बढ़ने के लक्षणों जैसे झुर्रियां, महीन रेखाएं और बालों का समय से पहले सफेद होना रोकने में मदद कर सकता है। मखाना में मौजूद पोषक तत्व किडनी की समस्याओं को रोकने में मदद कर सकता है। यह कम सोडियम वाला आहार है जिसमें किडनी को डिटॉक्सिफाइड कर उन्हें स्वस्थ रखने में योगदान देते हैं। इसके अलावा यह बार-बार पेशाब आना आदि समस्याओं से निपटने में भी मदद कर सकता है।